दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जो आपके चेहरे के दाग धब्बों को, आपके चेहरे की झाइयों को या चेहरे की जो डल स्किन है, इसे बिल्कुल ही ठीक कर देगा। एक ऐसा कारगर नुस्खा है दोस्तों जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आप खुश हो जाएँगे, आपके स्किन में बहुत अच्छा निखार आएगा और पिंपल्स और एक्ने का होना बिल्कुल ही बंद होगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी के बारे में तो आप सबको पता है, बहुत पुराने समय से ही इसका इस्तेमाल चेहरे की सुंदरता के लिए, हमारे स्किन के लिए और हमारे बालों के लिए भी किया आता जा रहा है। मुल्तानी मिट्टी ज़्यादातर सभी तरह के स्किन वालों को सूट करती है, इसका कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बल्कि यह हमारे चेहरे से, हमारे स्किन में से एक्सेस ऑयल को हटाती है और हमारी स्किन को अच्छी ग्लोइंग बनाती है। प्राकृतिक रूप से हमारे चेहरे पर, हमारे त्वचा पर ठंडक देती है और हमें फ्रेश फील कराती है। और स्किन में से एक्सेस ऑयल जब हट जाता है दोस्तों तो मुहासों का होना, मुहासों का उगना बिल्कुल ही बंद हो जाता है। और साथ ही साथ चेहरे की सफाई के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। इस तरह से टुकड़ों में भी आती है, पाउडर में भी आती है। मैं दोनों ही तरह की मुल्तानी मिट्टी आपको दिखा रही हूँ दोस्तों। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर मुल्तानी मिट्टी ली है और गर्मी के मौसम के लिए तो ज़्यादातर मुल्तानी मिट्टी का फ़ेस पैक बहुत ही बेस्ट होता है दोस्तों। तो इस तरह से मुल्तानी मिट्टी आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में या किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में मिल जाएगी, आप वहाँ से ले लें। टुकड़े वाली भी ले सकते हैं, इसे थोड़ी देर पहले पानी में भिगाना पड़ता है हमें, परंतु मैंने यहाँ पर पाउडर का इस्तेमाल किया है। इसी तरह से चंदन का पाउडर भी मैं एक आयुर्वेदिक स्टोर से खरीद कर लेकर आई हूँ। चंदन का पाउडर भी हमारे चेहरे से दाग धब्बों, झाइयों, पिगमेंटेशन को तेज़ी से हटाने का काम करता है, मुहासों के बढ़ने को रोकता है दोस्तों, और साथ ही साथ हमारी त्वचा को हेल्दी बनाता है चंदन का पाउडर। दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी ली है तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर चंदन का पाउडर डाला है। ये पैक जो है ना दोस्तों, गर्मी के मौसम के लिए तो सबसे बेस्ट है। आप खुद में अपने आप में इतनी ताजगी महसूस करेंगे इसे लगाने के बाद, आप दिन भर अपने आप में बहुत ही हैप्पी फील करेंगे इसे लगा करके, अरे वाह मेरा चेहरा कितना अच्छा लग रहा है। तो दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक चम्मच चंदन का पाउडर, साथ ही आपको डालना है यहाँ पर एक विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल। ये भी विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल है दोस्तों, थोड़ा बड़ा वाला कैप्सूल है, आप छोटा भी डाल सकते हैं इसमें ताकि हमारे स्किन में अच्छा हाइड्रेशन बना रहे। अगली चीज़ जो कि हम यहाँ पर डालेंगे दोस्तों, दही। दही आपको बिल्कुल गाढ़ा दही लेना है दोस्तों। दही में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन डी होता है, जो कि हमारी त्वचा को बहुत अच्छी तरह से नरिश करता है। आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल दही का एक टुकड़ा उठाया है। ऐसे ही तीन चम्मच के करीब आपको दही डालना है। गर्मी के मौसम के लिए तो दही का फेस पैक, ये तीनों चीज़ें मैंने यहाँ पर इतनी हेल्दी चीज़ें इस्तेमाल की है ताकि आपको पहले बार के इस्तेमाल से ही फ़र्क महसूस हो और फिर आप मुझे कमेंट करें।
तो दही अभी एक चम्मच डाला धीरे धीरे रोक कर ही आपको डालना है। दही जो होता है दोस्तों, दही से हमारे चेहरे पर चमक आती है और दही में जो लैक्टोबैसिलस नामक तत्व पाया जाता है दोस्तों, वो हमारी त्वचा से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करता है। हमारे चेहरे पर जल्दी रिंकल्स नहीं आते, हमारे चेहरे पर यदि पिगमेंटेशन है तो उसे तेज़ी से हटाने का काम करता है दही का फ़ेस पैक और हमारी त्वचा को लंबे समय तक जमा बनाकर रखता है। साथ ही साथ दोस्तों, इस पैक को लगाने से आपकी त्वचा लाइटन होगी, आपकी त्वचा ब्राइटन होगी और आपके चेहरे से सारे दाग धब्बे दूर होंगे। तो देख सकते हैं मैंने करीब करीब तीन चम्मच दही ऐड किया है, इसलिए मैंने दही का पानी बिल्कुल नहीं लिया है, गाढ़ा दही लिया है, ताकि आपको एक बार के ही इस्तेमाल से इतना अच्छा रिजल्ट मिल जाए। कई बार क्या होता है दोस्तों, रिजल्ट अच्छा नहीं मिलता तो फिर आप लोगों को विश्वास नहीं होता है, इसलिए मैंने इस रेमेडी में तीनों पावरफुल चीज़ों का इस्तेमाल किया है। आप जब इसे लगाएंगे ना, आपको खुद को बड़ा अच्छा लगेगा और बिल्कुल आपके चेहरे की जो त्वचा है उसमें कसाव आएगा। और दही मैंने जो डाला है वो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, आपकी स्किन को ड्राई होने से बचाएगा। यदि प्राकृतिक तरीके से चेहरे के खोए हुए निखार को वापस पाना चाहते हैं दोस्तों, तो इस पैक को ज़रूर लगाएं। सप्ताह में दो बार, सप्ताह में आप तीन बार भी लगा सकते हैं। खासकर इस मौसम में हमें अपने त्वचा की, अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करना पड़ती है, नहीं तो तुरंत ही हमारे स्किन में डलनेस आने लग जाती है। आप अपने आप में आप देखेंगे इतनी ताजगी, इतना फ्रेश फील करेंगे, आपकी स्किन जो है बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएगी। और साथ ही साथ आपके स्किन को इतने अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे दही के, जो आपको पता है विटामिन ई ऑयल का यदि कैप्सूल नहीं है तो आप चाहें तो ना डालें, दही ही अपने आप में बहुत फ़ायदेमंद है, इतना अच्छा आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। एक एंटी एजिंग फ़ेस पैक है जो कि आपके चेहरे पर लंबे समय तक उम्र का पता ही नहीं चलने देगा। आपकी त्वचा में बहुत अच्छा कसाव आएगा, आपकी स्किन बहुत अच्छी टाइट होगी और मुहासों के बढ़ने को रोकेगा ये फ़ेस पैक। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे कम से कम 10 से 12 मिनट तक आपको अपने चेहरे पर लगाकर रखना है और 10 से 12 मिनट के बाद आप ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें। बहुत अच्छा एक अद्भुत निखार आएगा दोस्तों। और चेहरे पर यदि झाइयाँ हैं, पिगमेंटेशन है दोस्तों, तो सप्ताह में तीन बार भी इस पैक का इस्तेमाल करेंगे तो चेहरे से पिगमेंटेशन जो है वह बिल्कुल ही दूर हो जाएगा। साथ ही साथ पिंपल्स, एक्ने की जो समस्या है दोस्तों वह बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और अपनी गर्दन पर भी ज़रूर लगाएं। हम लोग चेहरे पर लगाते हैं, नेक का ध्यान कम रखते हैं, जिससे हमारे गर्दन में हल्का सा कालापन आने लगता है। तो कोई भी फ़ेस पैक लगाएं तो उसे गर्दन पर भी ज़रूर लगाएं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट ज़रूर करें दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी।